वेलकम तो माई चैनल से प्रकास क्लास है दोस्तों आज हम भारत के 20.18 Oh के पीछ पढ़ेँगे उसके बास भारत के 20.18 Oh एक हिस्तित हैं किस प्रकार सें इनकी मानतक किस के द्वारा दी जाते दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा 20.18 Oh की मानतका उनेसको द्वारा दी हमको बताते हैं किस तरह की हमारे देश की सभ्यता और सांस्कृति थी उसको संयोग करने में महातपुर्ण भूंक्या निवात दोस्तों चलो देखते हैं भारत में कौन-कौन से विश्विरासत अस्थल किस राज्य में इस्थित है चलो दोस्तों देख लेते हैं यहां पर हिम माजल प्रदेश में कालका और सिमली से देश्विरासत अस्थल नाथ तोन पा सब्सक्रि में चलो देखते हैं कंद। ॉत्युर्ण साब्सक्रिक्रिक्रस निवाटी अ कि मासर प्रदेश में करना एक किशित में उत्त्रा खंड में एक विस्थ वीरासत है स्थाल है इसका नाम है ननदा देवी हम दोस्तों कि अब लिए श्दल यहें ज्या ज्ले नम्हें चलो और देखतें हैं कि इस निश्थे हिरे से जाए धेखे में वर्ड हेरिटेस साइट हैं यहां पर आपको बताऊंगा सबसे पहले कि विश्व के साथ अजूबों में अपना आदरा का ताजमाल है रर्ड है यह सफल है जो कि उत्तर प्रदेश के आधरा जिल में स्थित है उसके बाद देखते हैं उत्तर प्रदेश में वर्ड हेरिटेस साइट है जिसको विश्व केंटरा획 अस्थल कहा जाता है आगरा का पिल्या है आगरा का पिल्या है आगरा का पिल्या का निर्मान अकबर के द्वारा कराया गया था जबकि आगरा के ताज महल का निर्मान सा जहां के द्वारा कराया गया था उसके बाद देखें ते उत्तव प्रदेश में और एक नेस्मल हरिटेज साइट वर्ल्ल हरिटेज साइट है इसका नाम है हते पूर्षीकरी का दिला हते पूर्षीकरी के लिए इसका निर्माण भी अकबर के द्वारा कराये गया था दोस्तों आप लोग इसे नो डाउन कर लिजिए दोस्तों चलो देखते हैं अब बिहार में कौन सा वर्ल हरिटेज साइट है बिहार में महाबोध मंदीर है जो बोध गया बिहार के गिला है वहाँ पर इस्थित है उसके बाद चलो देख लेते हैं पैस्ची मंगाल यहाँ के सुन्दर्वन राष्टि उदान एक डिस्विरास अस्थाल है दोस्तों पैस्ची मंगाल में केवाल एक word घ्रिटेज साइब है जिसे बिस्विरास अस्थाल कहा जाता है इसका नाम है सुन्दर्वन राष्टि उद्दान अब देखते हैं आसाम में कौन-कौन सा बिस्विरास अस्थाल है एक है मानत राष्टि उद्दान एक मानास है, दूसरा कांजी रंगा है दोस्तों चलो देख लेते हैं इसका जो इस दोनों राष्टी उद्दान में कुछ एक्स्टाप है उसके बाद इन दोनों राष्टी उद्दान में जंगली भायसा भी पाया जाता है चलो देख लेते हैं अब उडिशा में उडिशा स्टेट में एक वर्ड हेरिटेस साइट है इसका नाम है सूर्य मंदिर सूर्य मंदिर है दोस्तों सूर्य मंदिर का निर्माण नर्सिंग देव पर्थम ने करवाया था जो कि ये बैज्यानिक द्रिश्ट से सूर्य मंदिर बहुत महतपूर है चलो देख लेते हैं उसके बाद तमिल नाडू स्टेट में कौन कौन सा वर्ड हेरिटेस साइट है या विश्तो विर्यासन अस्थाल है एक है चोल मंदिर अब दूसरा है महावाले पुरम के मंदिर महावाले पुरम के मंदिर दोस्तो चले एक बाद कोई क्रिमीजर कर लेते हैं बिहार में महावावाद मंदिर है पस्ची मंगाल में सुंदर्वन राष्ट्यूद्दान है आसाम में मानस राष्ट्यूद्दान है कांजी रंगा राष्ट्यूद्दान है जो की एक सी गैडे के लिए फेमस हैं उसके बाद जंगली भैसे के लिए फेमस हैं ये दोनों राष्टी उद्दान आप लोग दोस्तों इसे ध्यान रखिएगा उसके बाद देख लेते हैं उडिस्या में कौन सा वर्ड हेरिटेश शायथ है या विस्विरासर अस्थल है एक सूरि मंदिर जिसका निर्माण नर्सिंग देव पर्ठम ने करवाये था तमिल्त देख लेते हैं कौन सा बिस्विरासर अस्थल है दो बिस विरासर अस्थल है तमिल्त नाडाँ में एक है चोलमंदिर दूसरा है महावालीilda मंदिर चलो आप लोग इसे नोट कर लीजिए चलो दोस्तों देखते हैं करनाटक में कौन सा विस अस्थल स्थित है करनाटक है मैं लिख दे रहा हूं केसे आप लोग समझ जाएए कि से करनाटक में सबसे पहले है हमपी का आउसेश हमपी आउसेश मैं लिख दे रहा हूं कि आप लोग इसे दोस्तों हमपी का और सेस है दूसरा है पठाकल का मंदिर पठाकल मंदिर दोस्तों जैसे कुछ लोग सोचते हैं केवल जहां पर मंदिर है उसको ही वर्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया जाता है ऐसा नहीं है कुछ वहाँ पर खाली अस्थल भी रहता है तो आप लोग कुछ वहाँ पर गयरकानु तरीके से कोई गदवीडिया नहीं कर सकते हैं कभाली अस्थाल भी रहता है उसको भी नैम्हेरेटेस डरर्जा दीन आता है जैसे हमपी का सब्सेर यहां पर कुछ खाली है उसको भी वर्ड़ हरिटेस सायट का दरजय दियो गया है कि चलो देख लेते हैं अब महाराष्क में महाराष्ट में सबसे पहले है अजन्ता की गुफाएं अजन्ता की गुफाएं दोस्तों अजन्ता की गुफाएं गुप्त सासक द्वारवनायत बनवाई गई थी कि उसके बाद यह महाराष्ट के और अंगवाद दिले में इस्थित है उसके बाद तलो और देख लेते हैं जो कि महाराष्ट में इस्थित है दोस्तों इसको इस साइड लिख दे रहे हैं इलोरा की गुफाएं इलोरा की गुफाएं बहुत द्वारवनाय गयी थी यह भी महाराष्ट के और अंगवाद जिले में इस्थित है चलो देखते हैं उसके बाद एली फैंटा की गुफाएं एली फैंटा एली फैंटा राष्ट कूर्स साज को द्वारवनाय गयी थी दोस्तों चलो एक बार रिविजन कुईक कर लेते हैं कौन कौन सा विश अस्थल विश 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 अस्थल किसकी राज में स्थित है हमपी का उस्थेस करनाटक में इस्थित है उसके बाद पड़ककल का मंदिर करनाटक में इस्थित है महाराष्ट में चलो देख लेते हैं कौन कौन सा विश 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 अस्थल इस्थित है महाराष्ट में सबसे पहले अजन्ता की गुफाएं जो की महाराष्ट के अवरंगाबाद दिले मिस्थी थे हैं इसको गुप्त सासकों द्वारा बनवाया गया था एलोरा की गुफाएं ये भी महाराष्ट मिस्थी थे हैं इसे पौधो द्वारा बनवाया गया था चलो दोस्तों महाराष्ट में एक और भी विश्टु विर्यास अस्थाल है जिसका नाम है सीवजी टर्मिनल चलो दोस्तों देख लेते हैं गुजरात में कौन कौन सा विश्टु विर्यास अस्थाल है एक है रानी की बाव रानी की बाव को 2014 में नेशनल वर्ड हेरिटेश साइट का दाज़ा दिये गया था जो 100 रूपे के नोट पर इसका चित्र छपा हुआ है दोस्तों रानी की बाव का मतलब है एक परमपरागत तरीके से एक तालाव एक कुंगा होता था जहां से पानी निकाला जाता था इससे हम लोग बर्तमान में सीख सकते हैं किस तरह से पानी के समच्छड किये जाता था हमारे भूतपूर समय में चलो दोस्तों देख लेते हैं और अहमदवास सिटी है अहमदवास बिस्ट की पहली सिटी है जिसको बिस्ट ब्रयास अस्थाल का दर्जा दिये गया था चलो हम देख लेते हैं महाराथ यहां पर मध्य परदेश में कौन-कौन सा वर्ड हेरिटेज साइट है या बिस्ट ब्रयास अस्थाल है यहां पर सबसे पहले में बताऊंगा आपको खजुराहो का मंदिर है खजुराहो का मंदिर है खजुराहो का मंदिर है दूसरा भीम बेटका की गुखाए है चल दोस्तों एक बार कुई क्रिविजन कर लेते हैं जैसे गुजरात में रानी की बाव है जिसको 2014 में विस्विरासा अस्थल का दर्जय दिये गया था उसके बार आहमदाबाद है जिसको जो विस्व की पहली वर्ड हेरिटेज साइट का दर्जय दिये गया था आहमदाबाद सिटी को चलो देख लेते हैं मध्य परदेश में कौन-कौन सी विस्विरासा अस्थल है एक है खजुराहो का मंदिर दूसरा है भीम बेड़का की गुफाएं चलो देख लेते हैं दोस्तों दिल्ली में कौन-कौन सा विस्विरासा अस्थल इस्थित है एक है सबसे पहले लाल किल्या लाल किल्या है दूसरा है हुमायुका मकबरा दोस्तों तीसरा देख लेते हैं एक तीसरा है कुतुब मिन्याद आप लोग दोस्तों इसे डोट डाउन कर लेते हैं दिल्ली में कौन-कौन सा विस्विरासा अस्थल इस्थित है लाल किल्या है उसके बाद दूसरा है कुतुब मिन्याद तीसरा है हुमायुका मकबरा आप लोग दोस्तों इसे डोट डाउन कर लेते हैं चलो दोस्तों आप देख लेते हैं राजस्थान में कौन-कौन सा विस्विरासास अस्थल इस्थित है सबसे पहले आपको पताऊंगा जनतर मंतर जनतर मंतर जोपी जैकुई में स्थित है एक विस्विरासास अस्थल है उसके बाद है कुम्भलगड कुम्भलगड हो गया उसके बाद है रडठमभवर कुम्भलगड हो गया दोस्तों उसके बाद अर्ठमभवर का किल्या हो गया उसके बाद देखते हैं दोस्तों उसके बाद है गाग रोन का किल्या दोस्तों यहां पे आयसे लिख दे रहा हूं आप लोग यहां पर किल्या समझ जाना, सभी में किल्या लगा हुगा है, क्योंकि यहां पर इतना जादा स्प्येस नहीं है, और दोस्तों देखते हैं, एक है आमेर का किल्या, एक है जैसल मेर का किल्या, शवेबियावर कर लेते हैं, जन्तर मंतर है जोकी जैपोर में है कुम्भालगड़ है कुम्भालगड का किल्या है रठ्थमभावर का किल्या है गागरोन का किल्या है जैसल मेर के दोस्तों 2020 में जैपूर सिटी को विश्वीरासव अस्थल का दर्जा दिये गया था आप लोग दोस्तों इसे नोट डाउन कर लो चलो दोस्तों एक राजस्थान में आउ रहे हैं इसका नाम है चित्तावडगर का पिला चित्तावडगड का किल्या कि चलो दोस्तों यह जो है विश्वराद अस्थाल एक चित्तावडगड है जो की राजस्थान विसित है आप लोग इसे लिख लीजिए दोस्तों आप लोग को जियोग्राफिक पर कोई टोपिक में कन्फ्यूजर नहीं तो आप आप लोग सजेस्ट कर सकते हो जिससे नेक्ट्स वीडियो उसके बना जिए जाएगा आपको क्रिश्टल क्लियर हो जाएगा दोस्तों हमारा वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो रा सजेस्टन एंड एनी कमेंट राइट डोलने समय कमेंट सेक्षान थाइंक्यू आल आफि ज्याएग चाहिए आपको अच्छा आपको जाएगा अफिंग्स कर सकते हूएगा थाइएग जयर वाएगा तो लाएगा